बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेक्चर नंबर 36 की प्रिपरेशन करनी है, जिसके अंदर हमने लैंग्वेजेस के रिव्यू के बारे में पढ़ना है या सेंटेंसेस के बारे में पढ़ना है कि सेंटेंसेस को हम किस तरह से अरेंज करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने ये देखना है कि स्टैक्ड मॉडिफायर्स या फिर नाउन्स क्या होते हैं। तो बेसिक जो है इसका व, मतलब यही है कि तब्दीली लेकर आना। मॉडिफायर्स का मतलब होता है तब्दीली लेकर आना, कोई चेंज लेकर आना, ठीक है, सेंटेंस के अंदर। अब अगर मॉडिफायर्स की डेफिनेशन देखी जाए, अ वर्ड और ग्रुप ऑफ वर्ड्स, ठीक है, एक वर्ड लगा लें आप किसी सेंटेंस के अंदर या एक से ज़्यादा वर्ड्स का इस्तेमाल जो है दैट मॉडिफाइज ऐड इंफॉर्मेशन, जो कि हम किसी सेंटेंस के अंदर एक वर्ड या एक से ज़्यादा वर्ड्स को जब ऐड करते हैं और वो जब ऐड करते हैं तो वो हमें ऑब्वियसली एक इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं मॉडिफायर। A word or group of words that modifies add information to another word or group of words is called modifier. अब एग्जाम्पल देखें आप, अ टॉल गर्ल, ठीक है, टॉल क्या है यहाँ पे एज एन मॉडिफायर यूज़ किया गया है, ठीक है, आ गर्ल, ठीक है, उसके बाद आपने टॉल ऐड कर दिया इसमें, तो ये आपने एज एन मॉडिफायर इसके अंदर ऐड किया है जो कि हमारी इंफॉर्मेशन में इजाफा कर रहा है कि लड़की जो है वो टॉल है। उसके बाद tall is a word modifying another word girl, so tall is a modifier, ठीक है। माय सिस्टर देखें, अब आप फिक्रा देखें, my sister can pick up that apple, अगर आप ये इतना भी लिख देंगे तो वो ठीक है, my sister can pick up that apple, लेकिन आपने इजाफा क्या किया इसके अंदर, हैविंग गुड हाइट। अब ये एक या एक से ज़्यादा वर्ड्स हो गए हैं आपके, हैविंग गुड हाइट, तो कह रहा है वर्ड, यहाँ पे हमने सिर्फ एक वर्ड यूज़ किया था, यहाँ हमने ग्रुप ऑफ वर्ड्स यूज़ कर लिए। तो वो कह रहा है एक या एक से ज़्यादा वर्ड्स का जब आप किसी सेंटेंस के अंदर ऐड करते हैं उसकी क्वालिटी को बयान करने के लिए, तो हम क्या करते हैं, वो मॉडिफायर्स कहलाते हैं। अभी देखें, having good height is a modifier modifying my sister another group of words, यानी कि माय सिस्टर को ज़्यादा जो है वो एलेबोरेट करके बयान करने के लिए कि उसकी अच्छी हाइट है, तो हम एज एन मॉडिफायर हमने ग्रुप ऑफ वर्ड्स का इस्तेमाल किया। तो ये होते हैं मॉडिफायर, जिसके लिए मॉडिफायर्स हम क्या करते हैं, चेंज लेकर आना, तब्दीली लेकर आना, ठीक है। आगे आप मॉडिफायर्स की ये वाली भी एग्जांपल देख सकते हैं, अब अगर आपको वहाँ से नहीं समझ आई, देखें ही रन क्विकली, अब यहाँ पे क्विकली क्या है, एज एन एडवर्ब है और मॉडिफाइंग द वर्ड रेन, जो कि रेन को मॉडिफाई कर रहा है। इसी तरह से अमेजिंगली देखें, जो कि ब्यूटीफुल को मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है। वेरी देखें, इस तरह के वर्ड्स जो आपके वर्ब को, एडवर्ब को जो है वो एलेबोरेट करें चीज़ों को, ठीक है, बयान एक्सप्लेनेशन के साथ जो है वो।
कोई इन्फॉर्मेशन ऐड करके चीज़ को एलेबोरेट करके बताएं, वो मॉडिफायर कहलाते हैं। ये भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्रीटी है और यहाँ पे ब्राउन है, तो ये प्रीटी और ब्राउन जो है वो हमने एज एन मॉडिफायर ऐड किया है ताकि हम बयान कर सके गर्ल जो है वो प्रीटी है और हेयर जो है उसके ब्राउन है। आगे देखें, उसके बाद हमने देखना है कि वर्डीनेस क्या होता है। Wordiness, passive voice and active voice, normalization, unnecessary repetition और अननेसेसरी वर्ड्स एंड फ्रेजेस। अब देखें वर्डीनेस के अंदर कितनी चीज़ें आती हैं, चार चीज़ें आती हैं, ठीक है। एक्टिव वॉइस और passive voice, normalization, unnecessary repetition और अननेसेसरी वर्ड्स एंड फ्रेजेस। अब मैंने टिक इन दोनों पे क्यों लगाया, अननेसेसरी रेपिटेशन और अननेसेसरी वर्ड्स के ऊपर, बिकॉज ये चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। पिछले जितने भी लेक्चर्स थे मैंने आपको बताया कि जो चीज़ हम किसी एक लेक्चर में पढ़ चुके हैं वह बार बार किसी और लेक्चर में रिपीट नहीं करेंगे। क्यों? देखें इससे टाइम भी जो है वो वेस्ट होगा हमारा, क्योंकि एक चीज़ जो आप पढ़ चुके हैं वो ऑब्वियसली आपको आती है, ठीक है। मुझे पढ़ाने में कोई हर्ज नहीं है, मैं पढ़ा दूँगी, वही इतना फिर वीडियो जो है वो लेंथी हो जाती है, ठीक है। ये रेपिटेशन इन चीज़ों, बार बार किसी वर्ड का आना, अननेसेसरी वर्ड्स एंड फ्रेजेस, यानी कि हम ऐसे अल्फाज जिनको हम अननेसेसरीली यूज़ कर लेते हैं, उनकी ज़रूरत तो होती नहीं है सेंटेंस के अंदर, तो ठीक है। उसके बाद हमने देखना है एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस और नॉर्मलाइजेशन, ये दो चीज़ें देखनी है जो कि वर्डीनेस के अंदर है। <coughs> दूसरी बात, इस लेक्चर के एंड पे मैं आपको बताऊंगी दो तीन टिप्स इस लेक्चर से रिलेटेड। उसके बाद है वर्डीनेस, देखें आइदर इंटेंशनली और अनइंटेंशनली, ठीक है। एग्जांपल देखें, redundant expression says the same thing twice. अब देखें रिडंडेंट, ठीक है, उसने कहा है कि दो ऐसे अल्फाज आप इस्तेमाल करें जिनका सेम मतलब है एक सेंटेंस के अंदर, तो आप दो क्यों करें, आप एक ही कर लें, ठीक है। जैसे कि देखेंगे, मैंने मुझे ये बड़ा अच्छा लगा, ब्ला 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 ब्ला, मतलब कि एक बंदा एवं बोली जा रहा है, बोली जा रहा है, बोली जा रहा है, उसको ले लें आप वर्डीनेस में कि इंटेंशनली और अनइंटेंशनली आप ऐसे वर्ड्स का इस्तेमाल कर लेते हैं जो कि ज़रूरी नहीं होते, ठीक है। वर्डीनेस की एग्जांपल देखें, the reason why Dave came to Success College was because it is inexpensive in price. And concisely देखें, Dave came to Success College because it is inexpensive. अब आप ऊपर वाले और नीचे वाले फ़िक्रे में देखें कितना फ़र्क है, कौन कौन से वर्ड जो हैं हमने निकाल दिए हैं। अब आप कह रहे हैं द रीज़न वाई, ठीक है, द रीज़न वाई, ठीक है, ये अगर आप नहीं भी लिखेंगे, जस्ट इतना बता देंगे Dave came to Success College was because it is inexpensive, ठीक है। अब इन प्राइस क्यों लिखा है, इनएक्सपेंसिव जब लिख दिया तो फिर प्राइस लिखने की क्या ज़रूरत है। तो ये होती है वर्डीनेस के जो अननेसेसरी वर्ड जो हैं वो आपने इस्तेमाल नहीं करने। उसके बाद देखिए पैसिव वॉइस और एक्टिव वॉइस में देखिए ये सारे सेंटेंसेस हैं, ठीक है, आप देख सकते हैं। इन सेंटेंसेस को जब आप active as an active use करेंगे तो किस तरह से यूज़ करेंगे, और एज एन पैसिव यूज़ करेंगे तो किस तरह से यूज़ करेंगे, ठीक है। क्या होता है, ये रिवर्स होता है, जब एक्टिव में जो चीज़ पहले है वो पैसिव में एंड पे चली जाती है और जो चीज़ पैसिव में एंड पे होती है वो एक्टिव में फर्स्ट पे चली जाती है। अगर आप यहाँ पे देखें, लेकिन इनकी जो फॉर्म्स हैं वो चेंज होती रहती हैं, जहाँ जैसे कि यहाँ पे डू है, यहाँ पे डन हो गया, यहाँ पे डूइंग है, यहाँ पे बीइंग डन हो गया। टेंसेस तो आपको आते ही होंगे ना कि हम प्रेजेंट में क्या करते हैं, डू डज करते हैं, ठीक है, जो भी है, हैव हैज़ विल शेल, ठीक है, ये तो आपको पता ही है कि हम कौन से टेंस में क्या इस्तेमाल करते हैं। तो इस लेक्चर के अंदर आपको क्या आएगा, जो मैंने कह रही थी कि मैं आपको टिप दूंगी, ये आएगा कि पाँच छः उन्होंने आपको लाइनें दे देनी है ग्रामर की, उसमें एक्टिव पैसिव वॉइस कहेंगे, ठीक है, एक्टिव दे देंगे या कहेंगे पैसिव वॉइस बनाएं, ठीक है। उसके बाद यहाँ आपको पूरे फ़िक्रे दे देंगे और ये करेक्शन आपने करनी होगी, टिक मार्क करना होगा कि कौन सा एक्टिव पैसिव सही है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। तो इसके लिए आपको एक्टिव और पैसिव की कोई एक जो है वो वीडियो रैंडमली देख लें आप YouTube से, ताकि आपको अच्छे से एक्टिव पैसिव की समझ आ जाए। इसके बाद नॉर्मलाइजेशन क्या होता है, टर्निंग वर्ब्स इनटू नाउन, जिसमें हम वर्ब्स को नाउन की जगह दे देते हैं, ठीक है, वर्ब्स की जगह सॉरी नाउन को दे देते हैं, टर्निंग वर्ब्स इनटू नाउन्स। अब देखें वर्ब क्या है, एक्सप्लेन, अपीयर और केयरलेस। अब अगर हम इसके एंड पे ऐड कर दें टी आई ओ एन, ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, एक्सप्लेनेशन, अपीयरेंस, केयरलेस, केयरलेसनेस। तो ये सारे क्या हैं, नॉर्मलाइजेशन बन गई, यानी उसके एंड के एंड पे टी आई ओ एन या इस तरह की चीज़ें ऐड कर देना जिससे वो जो नॉर्मलाइज हो जाए, वो नाउन बन जाए, ठीक है। तो ये होती है नॉर्मलाइजेशन। यहाँ पे भी आप वर्ड्स देख सकते हैं, ठीक है, ये एंग्री है तो ये एंगर बन गया, ये अवेलेबल है ये अवेलेबिलिटी बन गया, केयरलेस है ये केयरलेसनेस बन गया, कंटेंट है कंटेनमेंट बन गया। तो इस तरह से जब आप उसके एंड पे किसी चीज़ का इजाफा करते हैं या आप वर्ब्स को नाउन बना देते हैं तो वो नॉर्मलाइजेशन कहलाता है। कॉमा स्प्लाइस क्या होता है, ये देखिए यहाँ पे पहले, incorrect use of comma to connect two independent clauses, यानी एक टेंस के अंदर दो बातें की गई हैं और उन दोनों बातों को जब आप कोमा के ज़रिए इकट्ठा कर देते हैं तो वो क्या, क्या कहलाता है, कॉमा स्प्लाइस। अब देखें व्हाट इज कॉमा स्प्लाइस, यहाँ देखें a comma splice is a sentence error caused by putting just a poor weak comma between two complete sentences. We all like grammar, ये देखिए कोमा लगाया, we all love this class, ये एग्जाम्पल है, वी ऑल लाइक ग्रामर, उसके बाद कोमा लगा दिया, एक फिक्रा हो गया। दूसरा देखें we all love this class, उसके बाद ये एग्जाम्पल देखें the sun is high comma put on some sun block.
This computer does not make sense to me, फिर कोमा लगाया, it came without a manual. तो ये कोमा स्प्लाइस होता है कि दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को कनेक्ट करने के लिए हम कोमा का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद देखें कोमा स्प्लाइस का जो है वो, एक मिनट, अच्छा इसकी हेडिंग नहीं दी थी तो इसलिए मुझे लगा कि पता नहीं मैंने क्या लिख दिया। ये फ्यूज्ड सेंटेंस की बात की गई है। फ्यूज सेंटेंस की जो है वो स्टेप्स क्या हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक पीरियड ऐड करते हैं और उसका कैपिटल लेटर बनाते हैं सबसे पहला। दूसरा हम क्या करते हैं, कोमा लगाते हैं कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन के दरमियान। उसके बाद हम एक सेमी कॉलन लगाते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, ट्रांजिशनल वर्ड देखते हैं और क्या करते हैं, सबॉर्डिनेटिंग कंजक्शन। ये आपने पॉइंट्स याद करने हैं, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल देखें, ये है कॉमा स्प्लाइस और ये है फ्यूज सेंटेंस। अगर आपको आ जाए कि कंट्रास्ट या डिफरेंस या कंपैरिजन करें कि कॉमा स्प्लाइस क्या होता है, फ्यूज सेंटेंस क्या होता है, तो आप बता सकते हैं कि कॉमा स्प्लाइस के अंदर दो सेंटेंसेस को आप क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं, दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को आप कनेक्ट करते हैं एक कॉमा के ज़रिए। और फ्यूज सेंटेंस के अंदर आप क्या करते हैं, दो इंडिपेंडेंट को ज्वाइन करते हैं नो पंक्चुएशन, यानी उसके अंदर पंक्चुएशन नहीं होती। अब अगर आप ये देखें, ये भी वही एक सेंटेंस है, ये भी वही एक सेंटेंस है, इसमें क्या फ़र्क है, शी से पहले कोमा लगा दिया जबकि इसमें शी से पहले कोमा नहीं लगाया। तो ये है फ्यूज सेंटेंसेस और ये क्या है, comma splice. Two independent clauses are joined by a comma, two independent clauses are joined with no punctuation, यानी कोई पंक्चुएशन हम इस्तेमाल नहीं करते। पंक्चुएशन यही होता है ना, कोमा हो गया, सेमी कॉलन, इस तरह की सारी चीज़ें पंक्चुएशंस कहलाती हैं। उसके बाद देखें स्ट्रिंग सेंटेंसेस क्या होते हैं, ठीक है। A stringy sentences is a sentence that has too many ands, यानी जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा किसी पैराग्राफ के अंदर एंड इस्तेमाल किए गए हों। अब आप देखें, a stringy sentences is more than one sentence joined together by and. You have to break a stringy sentences into shorter sentences. उसने कहा है कि जब एक पैराग्राफ होता है, पैराग्राफ के अंदर चार से पांच सेंटेंसेस का बनता है, तो जब आप वो सेंटेंसेस लिखते हैं एंड एंड करके बात करते हैं तो वो स्ट्रिंगी सेंटेंसेस कहलाते हैं। उसने कहा है कि अगर आपको एमसीक्यूज आ जाए कि आप स्ट्रिंगी सेंटेंसेस को कैसे ब्रेक डाउन कर सकते हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि हम उसके छोटे छोटे सेंटेंसेस बना के, जब हम ज़ाहिर है छोटे छोटे सेंटेंस बनाएंगे, अलग अलग करके उनको लिखेंगे, तो एंड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। तो ये देखो कह रहा है you have to break a stringy sentences into shorter sentences, each shorter sentence should have a naming part and an action part. यानी जब आप अलग अलग लिख के एक सेंटेंस बात करते हैं तो हर सेंटेंस का एक अपना मतलब होता है, उसको एंड की ज़रूरत नहीं पड़ती। उसके बाद स्ट्रिंगी सेंटेंसेस की अगर आप एग्जाम्पल देखें, many students attend classes all morning, comma लगाया, and then they work all afternoon and they also have to study at night. अब देखें एंड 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 बार बार यूज़ हुआ है, जबकि to correct a stringy sentences divide it and और रिकम्बाइन द क्लॉजेस। क्या कह रहे हैं वो, कह रहे हैं इसको अलग अलग सेंटेंसेस में आप डिवाइड कर दें। पहला सेंटेंस आप यहाँ पे आफ्टरनून तक लिख के स्टॉप लगा दें, उसके बाद दूसरा सेंटेंस बना दें, they also have to study at night, ठीक है, यानी कि एंड उसने कहा है इसको डिवाइड कर दें सेंटेंसेस को और फिर इनको इकट्ठा कर लें। तो ये होते हैं stringy sentences. Thank you lecture के लिए। उसके अलावा मैं आपको नोट्स पे लेके जाती हूँ कि वहाँ पर तो नहीं कोई ऐसा पॉइंट जो आपको याद करवाना है। अच्छा, वो जो मैंने स्टेप्स बताए थे ना, वो ये किसके थे, वो कोमा स्प्लाइस के स्टेप्स ही थे, ठीक है, ये वाले, ये मैंने उसको मैंने थोड़ा सा शॉर्ट करके वहाँ पे लिखा, तो आप उनको याद कर सकते हैं, ठीक है, कोमा स्प्लाइस के स्टेप्स को। उसके बाद तो लेक्चर में मुझे नहीं लगता, एग्रीमेंट यही होता है कि सब्जेक्ट और वर्ब के दरमियान जो प्रोनाउन होता है उसको पैराग्राफ के अंदर एज एन कोहेरेंसली और एज एन ग्रामेटिकली जो है वो आप उसको मद्देनज़र रखते हुए <clears throat> पैराग्राफ की जो है वो राइटिंग करें या अपनी किसी डॉक्यूमेंट की एडिटिंग करते हैं तो उसके अंदर आपका जो है वो एग्रीमेंट होता है, ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब का एग्रीमेंट, तो उसको आपने जो है वो अपनी नज़र में रख के जो है वो पैराग्राफ राइटिंग करनी होती है। एग्रीमेंट यही है कि जब फॉर एग्जांपल जैसे आपने कोई प्रोजेक्ट शुरू किया है तो सबसे पहले आप उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आप उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसको साइन आउट करते हैं, यानी कि एग्रीमेंट करते हैं कि इसके अंदर ये ये चीज़ें होंगी, ठीक है। तो जब आप वो प्रोजेक्ट कर लेते हैं तब आप फॉलो करते हैं उन स्टेप्स को और देखते हैं कि जो जो मतलब इसके रूल्स थे या जो जो हमने इसका एग्रीमेंट किया था क्या वो फुलफ़िल हैं। तो इसी तरह ये इसमें है कि वर्ब हो गए, प्रोनाउन हो गए, ठीक है, ग्रामर के रूल्स जितने भी हैं, तो क्या वो जब हम पंक्चुएशन करते हैं या कोई जितने भी हमने ये टॉपिक्स पढ़े हैं उनके अंदर इन चीज़ों के चेक एंड बैलेंस है या नहीं है। Thanks for watching this video, please like share and subscribe my channel. Subscribe करना मत भूलें। अल्लाह हाफिज़।